पूरी पृथ्वी का 71% पानी और 29% स्थल भाग है और इसमें ही हम इंसान बस्ती बनाकर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हमारा समुद्र इतना विशाल है कि इसके सामने हमारी कल्पना भी हार जाती है। इन विशालकाय समुद्र के नीचे हजारों रहस्यमयी जगहें और चीज़ें हैं जिनके बारे में जानना किसी के लिए भी नामुमकिन है। इन्हीं सब रहस्यों में से एक कहानी है titanic की। इस जहाज़ के डूबने के लगभग 73 सालों तक किसी को भी ये पता नहीं चल पाया कि ये जहाज़ कहाँ डूबा था और किस अवस्था में मौजूद है। 15 अप्रैल 1912 को ये अनोखा जहाज़ डूबा था। इसके लगभग 73 सालों बाद यानी 1985 में इसे ढूंढा गया, लेकिन इसे ढूंढने के 35 साल बाद भी इस जहाज़ को समुद्र की गहराई से अभी भी निकाल नहीं पाए हैं। आज की हमारी इस वीडियो में titanic क्यों और कैसे डूबा था इसके बारे में बात नहीं करेंगे, बल्कि आज भी समुद्र की गहराइयों में इसे क्यों नहीं निकाल पाए हैं इस विषय पर बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। titanic जहाज़ कैसे और क्यों डूबा था इसके बारे में हम सबको थोड़ा बहुत तो पता ज़रूर है, और इस जानकारी के पीछे सबसे बड़ा हाथ है titanic नाम की इस आइकॉनिक मूवी का, जो सन 1997 को रिलीज़ हुई थी। सन 1912 को titanic डूबने के बाद करीब 73 सालों तक वैज्ञानिकों ने इसे ढूंढने की जी तोड़ कोशिश की और कई सारे मिशन भी तलाश किए, लेकिन किसी को भी सफलता हासिल नहीं हुई। आखिरकार सन 1985 में एक आर्कियोलॉजिस्ट और एक अमेरिकन नेवी ऑफिसर रॉबर्ट और बिल titanic को ढूंढने के मिशन पर निकल पड़े। उन्हें titanic अभी कहाँ है और किस हालत में है इस बारे में पता चला। उनके titanic को ढूंढने के बाद इसके कई राजों से पर्दा उठा, जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। titanic समुद्र के 12,000 फुट गहराइयों में डूबा था। ऑफिशियल रिपोर्ट के मुताबिक ये जहाज़ डूबने से पहले सही सलामत था, लेकिन जैसे जैसे titanic समुद्र की गहराई में समाता गया वैसे वैसे ये जहाज़ दो हिस्सों में टूट गया। लेकिन ऐसा क्यों हुआ? titanic the new evidence की रिपोर्ट में बताया गया है कि titanic आइसबर्ग से टकराने के बाद नहीं बल्कि आग लगने की वजह से डूबा था। खोजकर्ताओं को जब इस जहाज़ का मलबा मिला तो उन्होंने पाया उसमें बहुत सी चीज़ें वैसी की वैसी ही हैं। इस जहाज़ को बाहर निकालने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन शायद सब लोग ये जान चुके थे कि इसे बाहर निकालना नामुमकिन है। आज की एडवांस टेक्नोलॉजी की मदद से भी titanic को निकाला नहीं जा सकता और ये समुद्र की गहराई में आज भी मौजूद है।
आमतौर पर किसी भी जहाज को समुद्र के नीचे से जैसे निकाला जाता है, titanic को इस तरह से निकाल पाना नामुमकिन है, क्योंकि ये दो हिस्सों में टूटकर डूबा था। लेकिन हाईटेक सबमरीन और पावरफुल मैग्नेटिक सिस्टम की मदद से शायद उसे निकालने की कोशिश की जा सके, पर इन कामों में बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। इसमें सबसे पहले आता है titanic का वजन, जो करीब 1.3 लाख टन है, जो बहुत ही ज़्यादा है। और इसके बाद आता है पानी का दबाव, जो जहाज़ के वजन को और भी कई गुना बढ़ा देता है। titanic जिस जगह डूबी थी उस जगह की गहराई बहुत ज़्यादा है और उस जगह में मात्र 1 स्क्वायर फुट की किसी भी चीज़ को सतह तक लाने के लिए करीब 392 किलो न्यूटन के फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन वैज्ञानिक आज तक इतनी पावरफुल मैग्नेट सबमरीन बना नहीं पाए हैं इतनी आसानी से इतनी गहराई से titanic को बाहर निकाल सकें। शुरुआत में वैज्ञानिकों के पास titanic को बाहर निकालने का कोई प्लान नहीं था, इसलिए उन्होंने कई मज़ेदार तरीके ट्राई किए titanic को बाहर निकालने के लिए, जिसमें सबसे पहला पिंग पोंग बॉल की मदद से titanic को रिकवर करने का प्लान सोचा। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, पिंग पोंग बॉल। वैज्ञानिकों ने यह तरकीब लगाई कि डूबे titanic जहाज में पिंग पोंग बॉल भर देंगे ताकि ये बॉल ऊपर की तरफ दबाव डालें। ऐसा करके सबमरीन या फिर बड़े मैग्नेट की मदद से जहाज को निकालना मुमकिन हो। लेकिन तब वैज्ञानिकों के दिमाग में ये बात नहीं आई कि पिंग पोंग बॉल समुद्र की गहराई में जाते ही पानी के दबाव से फट जाएंगी। तब वैज्ञानिकों ने बड़े बलून की मदद से इस काम को अंजाम देने की परिकल्पना की। उन्होंने ये सोचा कि अगर हजारों लाखों बलून में हीलियम गैस भरकर इन बलून्स को जहाज से बांध दिया जाए, तब बलून्स ऊपर की तरफ दबाव डालेंगे और ऐसा करके titanic को निकाला जा सकेगा। लेकिन तब वैज्ञानिकों ने ये नहीं सोचा कि इतने गहरे पानी में इन बलून्स में हीलियम गैस कैसे भरी जाएगी। और ये भी एक फ्लॉप आइडिया था। आखिरकार वैज्ञानिकों ने ये तरकीब लगाई कि बर्फ़ की डेंसिटी पानी की तुलना में कम होती है, जिससे बर्फ़ पानी में तैरता है। इन्होंने ये सोचा कि titanic की जगह पर मौजूद है, अगर किसी भी तरह पानी को बर्फ़ में तब्दील कर दिया जाए तो ऐसा करने से जहाज पानी के ऊपर आ जाएगा। इस तरकीब को बताया अमेरिका के एक इंजीनियर जॉन पेरे ने। उन्होंने अपनी रिसर्च में ये बताया कि इसमें अधिक मात्रा में लिक्विड नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ेगी और ये आइडिया बहुत ही कमाल का था। लेकिन ब्रिटिश गैस कंपनी BOC के मुताबिक इस प्रोजेक्ट को अंजाम देने के करीब आधे मिलियन टन लिक्विड नाइट्रोजन की ज़रूरत होगी। और तब उन सब के मन में यह सवाल आया कि इतने विशाल मात्रा में लिक्विड नाइट्रोजन को इतनी गहराई तक कैसे ले जाया जाएगा, और अंत में ये प्रोजेक्ट भी कामयाब ना हो सका। उसके बाद एक शिप बिल्डिंग कंपनी ने titanic को निकालने का एक आइडिया दिया।
उनके मुताबिक सबसे पहले titanic में जमे शैवाल को, एक गंदगी को साफ करना पड़ेगा और उसके लिए पावरफुल वैक्यूम क्लीनर जैसे मशीन की ज़रूरत होगी। इसके बाद एक लोहे की मजबूत मोटी तार को इस titanic से जोड़ देना पड़ेगा और बाकी का काम ये मशीन ही कर देगा। और एक ऐसी सबमरीन का जुगाड़ करना पड़ेगा जिसका टैंक गैस से फुल हो। इतना ही नहीं, इस प्रोजेक्ट में भारी मात्रा में बिजली की रिसर्चर्स के मुताबिक इसको अंजाम देने के लिए 20 मिलियन किलोवाट बिजली की ज़रूरत होगी।
आवश्यकता
इस बिजली उत्पादन के लिए एक पावर प्लांट की ज़रूरत होगी, लेकिन समस्या ये थी कि समुद्र की गहराई में पावर प्लांट कैसे बनाया जाए। वैज्ञानिकों ने फ्लोटिंग पावर प्लांट बनाने के बारे में भी सोचा, पर इतनी गहराई में इलेक्ट्रिक वायर टिक नहीं पाएगी।
पानी के
अधिक दबाव से वायर फट जाएगी। कैसे भी करके अगर इस प्रोजेक्ट को अंजाम दे भी दिया गया तो फिर भी ये प्रोजेक्ट काफ़ी महंगी साबित होगी, इसलिए इस प्रोजेक्ट को तुरंत बंद कर दिया गया।
में होगी
बहुत सी बड़ी कंपनियों ने इस प्रोजेक्ट को अंजाम देना चाहा, पर इसमें इतना खर्च है कि इस बारे में न सोचना ही बेहतर, क्योंकि titanic को बाहर निकालने में इतना खर्च होगा कि उस पैसे की रिकवरी करना मुश्किल के बराबर है।
है।
इस कारण इस प्रोजेक्ट को कोई भी अंजाम देना नहीं चाहता। कोई कंपनी इसे निकालकर म्यूजियम में रख भी दे तो इसमें किए गए खर्च को रिकवर करने में 100 साल से भी ज़्यादा का समय लग जाएगा। हालांकि इस अनोखे जहाज़ को लोगों के इमोशन जुड़े हैं, लेकिन फिर भी कोई कंपनी इतना बड़ा रिस्क लेना नहीं चाहती। वैज्ञानिकों के मुताबिक बैक्टीरिया ने इसके मलबे को खोखला कर दिया है और आने वाले कुछ सालों में ये बैक्टीरिया titanic को पूरी तरह तहस नहस कर देंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, titanic बहुत से मछलियों का घर बन चुका है, इसलिए यूनेस्को ने साल 2011 में under water culture heritage project site declare कर दिया है। कहा जाता है कि इस जहाज़ को निकालने में जितना खर्च होगा उतने पैसे में दूसरी और भी बेहतर जहाज़ खरीदी जा सकती हैं और कोई भी कंपनी ऐसी बेवकूफ़ी करना नहीं चाहेगी। वैसे तो इस जहाज़ को कभी समुद्र की गहराई से नहीं निकाला जा सकता और अगर ये जहाज़ समुद्र में आने वाले कुछ दिनों में टिकी रही तो हमारी आने वाली नस्ल भी इसकी रहस्यमयी गाथाओं को जान पाएगी। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई। तो फिर मिलते हैं आपको साथ अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट शेयर करें। धन्यवाद।